चलिए दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता देते हैं, जहां कमलनाथ से मिलने उनके घर पहुंचे राहुल गांधी। दो घंटे तक नेताओं के बीच ये मुलाकात चली। लंच के दौरान दोनों नेताओं के बीच कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा हुई है। हरियाणा चुनाव के बाद ये मुलाकात अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट, काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। कमलनाथ को संगठन में मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। देखिए, राजनीतिक गलियारों में ये आ, जो है बातें भी अब आ, होने लगी है कि ये मुलाकात ऐसी वैसी मुलाकात नहीं है, काफी महत्वपूर्ण, क्योंकि दो घंटे तक राहुल गांधी उनके घर पर रहे। नकुलनाथ ने मुलाकात की फोटो देखिए शेयर की है सोशल मीडिया पर। राहुल गांधी खुद कमलनाथ के घर पहुंचे और चर्चाएं की। अब ये कहा जा रहा है कि कमलनाथ को कोई बड़ा पद, कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। और देखिए, हरियाणा चुनाव के बाद ये मुलाकात होना अपने आप में जो है एक बड़ा इशारा करती है कि आगे कांग्रेस में कुछ बड़ा होने वाला है। या तो बदलाव होगा या तो कमलनाथ के पद को बढ़ा दिया जाएगा। चलिए अब ये भी समझते हैं कि आखिर इस मुलाकात के मायने क्या है। तो देखिए, कमलनाथ और राहुल के बीच संबंधों का नया दौर शुरू हो गया है। दोनों नेताओं के बीच तल्खियां दूर हो गई हैं। कमलनाथ को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है और फिर पुराने चेहरों पर भरोसा जता रहे राहुल गांधी। पुराने नेताओं से मिल रहे हैं, सीनियर लीडर से मिल रहे हैं। कमलनाथ के बीजेपी में जाने की खबरों के बाद से कहीं ना कहीं दोनों ही नेताओं के बीच दूरी थी, कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा था। एमपी में भी अब कमलनाथ का दखल बढ़ सकता है। देखिए, ये कोई आम मुलाकात नहीं, हम बार बार आपको बता रहे हैं। सूरज हमारे सहयोगी इस खबर पर लाइव जुड़ चुके हैं, उनसे जानकारी लेंगे। सूरज, राहुल गांधी खुद कमलनाथ के आवास पहुंचे, मुलाकात हुई, दो घंटे तक दोनों नेताओं के बीच चर्चा हुई और इस मुलाकात को हम आम मुलाकात बिल्कुल नहीं कह सकते, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। या तो बोला जा रहा है कि कमलनाथ को कोई बड़ा पद मिल सकता है या तो कोई भी एक बड़ी खबर सामने आ सकती है इस मुलाकात के बाद।
देखिए, बिल्कुल बहुत बड़े मायने इस मुलाकात के निकाले सकते हैं, क्योंकि ये पहला मौका है जब राहुल गांधी खुद प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ के निवास पहुंचे हैं, और वो भी उस दौर में जब हाल ही में हरियाणा के चुनाव कांग्रेस हारी है। आज ही दो राज्यों के अनाउंसमेंट हुए हैं, दो राज्यों के विधानसभा चुनाव के, उसके बीच दो नेताओं की मुलाकात का बहुत अलग मायने निकाले सकते हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव हारने के बाद हमने देखा था कि कमलनाथ और राहुल गांधी के बीच कहीं ना कहीं दूरियां थीं, लेकिन अब आज की मुलाकात जो हुई है, दो घंटे दोनों ने साथ में लंच किया है और पहला मौका है जब राहुल गांधी किसी वरिष्ठ नेता के घर पहुंचे हों, उनके साथ लंच किया हो, तो बहुत बड़े मायने इसके निकाले सकते हैं। पूरा और समझते हैं मामले को, हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी, उनसे बात करें। सर, क्या लगता है मध्य प्रदेश में जो विधानसभा के चुनाव हुए उसके बाद माना जा रहा था दोनों नेताओं के बीच दूरियां हैं, हाल ही में कहा जा रहा था हरियाणा के चुनाव में बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, चुनाव पार्टी हार गई, आज दोनों नेताओं के बीच मुलाकात हुई, क्या लगता है महाराष्ट्र झारखंड के चुनाव भी हैं, एक बड़ी जिम्मेदारी कमलनाथ जी को?
देखिए, कांग्रेस के पास अब उस तरह के सीनियर लीडर रहे नहीं, कमलनाथ जैसे लीडर जिनकी जरूरत है, जिनके पास एक समझ है तमाम स्टेट की। और कमलनाथ तो एक ऐसे लीडर है जो हर स्टेट को समझते हैं और खासकर महाराष्ट्र से तो उनका अलग तरह का संबंध है, शरद पवार से उनके संबंध है, या बाकी जो नेता हम बात करें छगन भुजबल है, तो तमाम सारे नेताओं से उनके संबंध रहे। तो मुझे लगता है ये ठीक समय है कमलनाथ को याद करने का राहुल गांधी के लिए, और इसीलिए कमलनाथ नहीं गए। पहले जाने की चर्चा थी, कमलनाथ जाने वाले थे, फिर हो नहीं पाई मुलाकात, लेकिन राहुल गांधी वहां तक पहुंचे। और हरियाणा चुनाव में जिस तरह का झटका कांग्रेस को लगा है, तो अब राहुल गांधी भी शायद इस बात को समझ रहे हैं कि पुराने कमलनाथ जैसे लीडर की जरूरत होगी। ना तो अब कांग्रेस के पास अहमद पटेल जैसे नेता है या उस लेवल के कोई अन्य नेता है, तो अब सिर्फ नेता बचते हैं तो कमलनाथ बचते हैं। और कमलनाथ के पास एक मैनेजमेंट है हर एक स्टेट का, सीधे उनके संबंध है, तमाम जिम्मेदारी वो संभाल चुके हैं। तो निश्चित रूप से बहुत महत्वपूर्ण ये मुलाकात मानी जाएगी। और ये मानकर चलिए कि कमलनाथ किसी नए उसमें नजर आने वाले, लेकिन नजर क्या होगा तो क्या राष्ट्रीय महासचिव बन सकते हैं कांग्रेस के या किसी महाराष्ट्र के, फिर से हालांकि सब घोषणाएं हो चुकी है, लेकिन क्या कमलनाथ को एक नई जिम्मेदारी के साथ महाराष्ट्र की जिम्मेदारी या झारखंड की दी जा सकती है? तो झारखंड की उम्मीदें कम है, लेकिन महाराष्ट्र से बहुत ज्यादा उम्मीदें कांग्रेस को भी होगी, राहुल गांधी को भी होगी, क्योंकि वहां जिस तरह के समीकरण बने हुए हैं शिवसेना और बाकी पार्टियों के तोड़ जाने के बाद, तो हमें लगता है कहीं रास्ता ढूंढ रहे हैं राहुल गांधी भी कि हरियाणा की हार का यदि बदला लेना है, हरियाणा की हार को ठीक करना है, तो कमलनाथ जैसे नेताओं की जरूरत होगी। तो इस मुलाकात को बहुत महत्वपूर्ण माना जाना चाहिए।
क्या माना जाए इस तरीके से महाराष्ट्र के चुनाव है, अजीत पवार की बात हो, शरद पवार की बात हो, या जो शिवसेना के तमाम पदाधिकारी हैं, सबसे कमलनाथ के संबंध अच्छे हैं, तो मैनेजमेंट उनका अच्छा है। शायद यही कारण कि महाराष्ट्र की जिम्मेदारी ज्यादा मिल सकती है, क्योंकि पहले ये भी कहा जा रहा था कि कोषाध्यक्ष की जिम्मेदारी भी उन्हें दी जा सकती है।
बहुत सारे मैनेजमेंट कमलनाथ संभाल सकते हैं, चुनाव को किस तरह से लड़ना है उनको सब कुछ आता है, और इसीलिए राहुल गांधी गए हैं। तो निश्चित रूप से शरद पवार के संबंधों का भी कहीं ना कहीं वो लाभ लेना चाहेंगे। हालांकि गांधी परिवार से भी संबंध, लेकिन आप जानते हैं सोनिया और शरद पवार के बीच में बीच की स्थितियों में क्या हुई है। कमलनाथ ही वो बीच का एक सेतु बना करते थे या अहमद पटेल बना करते थे। अब अहमद पटेल है नहीं तो पूरी जिम्मेदारी कमलनाथ के भरोसे ही है। और राहुल गांधी ने थोड़ी दूर करने की कोशिश की होगी, या गांधी परिवार से तो उनके बहुत संबंध रहे हैं, लेकिन कुछ वजह ऐसी रही होगी। पर अब गांधी परिवार भी समझ रहा, राहुल गांधी भी समझ रहे, हरियाणा की हार ने यह बता दिया कि नहीं, आप इनको नहीं छोड़ सकते, इन जैसे नेताओं को लेकर चलना पड़ेगा। तो मानकर चलिए आने वाले समय में कमलनाथ किसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी के साथ नजर आने वाले।
पहले भी देखा जब राजस्थान में घटनाक्रम था सियासी या कर्नाटक में था, तब भी कमलनाथ को जिम्मेदारी दी गई थी, चाहे वो सचिन पायलट अशोक गहलोत के बीच की बात हो या डीके शिवकुमार और कर्नाटक के मुख्यमंत्री के बीच जो बीच में दूरियां चल रही थी, कहीं ना कहीं उसको भी संभाला था। शायद यही कारण है कि राहुल गांधी को लग रहा है कि नहीं, कमलनाथ कितने उनके लिए जरूरी है, वरिष्ठ नेता है, उनके पिताजी के साथ काम किया, दादी के साथ काम किया, और ऐसे वक्त में जब हाल ही में दो बड़े चुनाव हारे हैं।
देखिए, अनुभव का लाभ तो हमेशा मिलता है किसी भी पार्टी में हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस पार्टी हो। और कमलनाथ जैसे लीडर अब है कहाँ? उन जैसे लीडर जिनका साफ सुथरा एक करियर रहा हो, तमाम तरह की जिम्मेदारी उन्होंने संभाली हो, तो राहुल गांधी के पास इससे अच्छा कोई चेहरा, इससे अच्छा कोई व्यक्ति नहीं है। देर हुई है पर मुझे लगता है देर आए दुरुस्त आए।
बिल्कुल सूरज, तो हम कह सकते हैं कि ये दो घंटे की मुलाकात फिलहाल राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का विषय बन गई है। अब ये देखने वाली बात होगी कि इस मुलाकात के बाद क्या कुछ बदलाव होते हैं, क्या वाकई कमलनाथ को कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलती है।